आज हम Scratch में एक बहुत ही बढ़िया प्रोग्राम बनाना सीखेंगे। आज हम सीखेंगे कि Scratch में सर्कल कैसे बनाया जाता है। सबसे पहले Scratch ओपन करिए। ओपन करने के बाद इस तरीके की विंडो आपके सामने आ जाएगी, जैसा कि आप देख सकते हैं। डबल क्लिक कीजिए स्प्राइट पे तो आप जो है कोडिंग वाले सेक्शन में आ जाएंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले कंट्रोल ग्रुप पे क्लिक कीजिए। वहां से when green colour flagged ये वाला ब्लॉक ड्रैग एंड ड्रॉप करना है आपको स्क्रिप्ट एरिया में। उसके बाद मोशन पे क्लिक करेंगे, मूव 10 स्टेप्स, टर्न 15 डिग्रीज के बाद ये सिंपली दो ब्लॉक आपको जो है वो ड्रैग एंड ड्रॉप करके स्क्रिप्ट एरिया में लाने हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, आप देख सकते हैं आपने प्रोग्रामिंग कर दी लेकिन पेन भी तो यूज़ करना है, तो पेन डाउन ब्लॉक यूज़ करेंगे। उसके बाद अब हमने पेन डाउन कर दिया, आप चाहें तो अपने पेन का जो साइज़ है वो भी सेट कर सकते हैं, set pen size to block की हेल्प से। उसके बाद इतना करने के बाद अब क्या करेंगे हम, अगर आप चेंज करना चाहते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे अभी 4 5 जितना भी चाहते हैं आप पेन का साइज़ वो ले सकते हैं। इसके बाद आपको सेट पेन कलर टू, अगर आप अपने पेन का कोई कलर भी यूज़ करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। सिंपली पिक करिए उसको, वहाँ से ड्रैग करिए और ड्रॉप कर दीजिए स्क्रिप्ट एरिया में। कलर वाले ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे इतने सारे कलर्स आ रहे हैं, जो आपका मन करे वो कलर आप सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है, दोबारा से कंट्रोल ग्रुप पे क्लिक करके फॉर एवर कमांड यूज़ करनी है, ताकि रिपीटेडली ये वाली जो सेट ऑफ कमांड्स हैं वो रन करती रहे। रन करने के लिए ग्रीन फ्लैग पे क्लिक कीजिए और आप देख सकते हैं जैसे ही आप ग्रीन फ्लैग पे क्लिक करते हैं इस तरीके से आप एक सर्कल जो है वो बना पाएंगे Scratch प्रोग्रामिंग में। बहुत ही सिंपल है सर्कल बनाना Scratch प्रोग्रामिंग में। सो इस तरीके से आप जो है वो सर्कल बना सकते हैं। आप इसको सेव करना चाहते हैं, फाइल मेन्यू पे क्लिक कीजिए, सेव ऑप्शन पे इस तरीके का डायलॉग बॉक्स ओपन होके आएगा। अपने प्रोग्राम को नाम दे दीजिए circleprogram, और सिंपली इतना करने के बाद आपको क्या करना है, ओके पे क्लिक कर देना है। इस तरीके से आप जो है अपना प्रोग्राम सेव कर पाएंगे। आप देख सकते हैं ऊपर टाइटल बार में जो प्रोग्राम का नाम है वो भी चेंज हो गया है, वो circleprogram आ रहा है। That's it for the day. Have a.